सुन रही, अगर तुझे इस घर में रहना है तो तीन परीक्षाओं का सामना करना होगा। ठीक है माँ जी, कल सुबह जब मैं उठूं ना तो बगीचे वाला कुआँ मोतियों से सील करके बंद कर देना। ठीक है माँ जी, आप कल तक कुआँ खाली कर दीजिएगा, मैं उसे मोतियों से भर दूँगी। सास बहू की बुद्धि देखकर हैरान रह गई। फिर उसने कमरे में ही पड़ी हुई ड्रमे की तरफ़ देखकर कहा, ये टोकरी पकड़ और कल इसी से पानी खींचकर टंकी भर देना। जी, बहुत बेहतर माँ जी। मन ही मन सीता सोचती है, मैं सोने से पहले इस टोकरी को रस्सी बांधकर कुएँ में डाल देती हूँ। सुबह तक बाँस की ये सारी डलियाँ मिलकर इतना फूल जाएँगी कि पानी को अपने अंदर रोकने के लायक हो जाएँगी। सीता अपने कमरे में सोने चली जाती है। सुबह जब सास सोकर उठती है तो सीता कहती है, लीजिए माँ जी, आपने जैसा कहा था, मैंने उस बाँस की टोकरी के साथ टंकी पानी की भर दी है। सासू माँ पानी की भरी टंकी और टोकरी में भरा हुआ पानी देखकर सब समझ गई। पहले तो मानो बेइख्तियार उनके मुख पर मुस्कुराहट आ गई, लेकिन फिर गुस्से से बोली हम्म कोशिश तो होशियार बनने की कर रही हो, कल के लिए तैयार रहना। सीता को पूरा विश्वास था कि वह ज़रूर सफल होगी। दूसरे दिन सुबह मुकेश काम के लिए निकला। सीता, घर में चावल का एक दाना नहीं है, तुम जरा बाज़ार जाकर एक बोरी चावल ले आना। जी माँ जी, जैसी आपकी आज्ञा। पैसे दीजिए। यही तो चुनौती है, तुम्हें चावल बिना पैसे के लाने हैं। क्या चावल और बिना पैसे? हाँ, और हाँ, इतनी दूर जाना अगर मुश्किल लगे तो ये साथ में एक नील गाय ले जाना। जी। अरे हाँ, नील गाय बेच कर मत आइयो, नहीं तो घर में पैर नहीं रखने दूँगी। जी जी माँ जी, ऐसा नहीं होगा। दोपहर को सीता ने सास को आवाज़ दी, माँ जी लीजिए, मैं चावल की बोरी ले आई। अयो, कैसे? उधार लाई क्या? नहीं माँ जी, नील गाय के बाल और सींग बेचकर। सास उसकी बुद्धिमानी देखकर फिर हैरान रह गई। ठीक है ठीक है, चल अभी खाना बना। पेट में चूहे कूद रहे हैं। उसी दिन सास ने रात को सीता को बुलाकर उससे कहा, सुन री, मुझे ढाई हाथ राख की रस्सी बनाकर दे दे। सीता सुनकर हैरान होती है। हाँ सही सुना तूने, राख की रस्सी। ये तेरी आखिरी परीक्षा है। अगर तू इसमें सफल हो गई तो जैसा तू कहेगी वैसा मैं करूँगी। वो बिना कुछ कहे कमरे में चली जाती है। सुबह होती है तो सासू माँ सोचती है, लगता है आज तो इसका कोई तोड़ नहीं मिला सीता बहू को, इसीलिए तो सामने नहीं आई। चलो अच्छा हुआ पीछा छूटा। चलो मैं तो उतनी देर में नहा आती हूँ। उधर सीता ने एक बर्तन में ढाई हाथ नापकर एक रस्सी रखी और उसे आग लगा दी, जिससे वो रस्सी राख की बन गई। जब शीला नहाकर वापस आई तो तभी सीता ने थाली धीरे से खाट पर रखते हुए कहा, माँ जी, ये लीजिए राख की रस्सी। सास ने थाली की जानिब देखा तो बहू को गले से लगा लिया। तू तो वाकई बुद्धिमान है री। मेरे मुकेश के लिए तुझसे अच्छी दुल्हन तो कोई हो ही नहीं सकती। तो प्यारे दोस्तों, कैसी लगी आपको हमारी आज की कहानी? अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना और अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना।